नमस्कार दोस्तों आप लोगों का स्वागत है हमारे इस यूटूब चैनल में दोस्तों हमारे इस चैनल पे लमसम 10 दिनों से कोई भी वीडियो नहीं आ रहा था इसका रीजन ये था दोस्तों हमारी जो माइक थी दोस्तो वो पूरी तरह से खराब हो चुकी थी तो मैंने दोस्तो फाइनली दोस्तो फिलिप कार्ट से बोया यमोन माइक दोस्तो परचेस कर लिया है तो दोस्तो आज किस वीडियो में मैं आप लोगों को इसकी अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू करूंगा और इसके साथ साथ दोस्तो मैं ये भी बताऊंगा कि बोया यमोन माइक लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए और इसके साथ साथ दोस्तो मैं ये भी बताऊंगा कि इसकी आईडियो क्वालिटी दोस्तो कैसी है तो दोस्तो पूरी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिल जाएगी तो दोस्तो वीडियो को सुरू से रेकर लाश्ट सक देखते रहिए और चलते हैं दोस्तो वीडियो को कंटीनू करते हैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तो आपसे छोटी से रेक्वेस्ट है अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आयां तो चैनल को अजय Whew कर लीजिए ₹ कर दिए लाइक से मैं मोटिवेशन मिलता है वीडियो वीडियो बनाने का तो दोर्स्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो दोस्तों फटाफट जो है मैं कि अन अन्बॉक्सिं में लेका क्र लेता हूं तो यहां से दोस्तों इसको ओपन करेंगे उसके बाद दोस्तों यहां से इसको ओपन करेंगे ओपन करने के बाद दोस्तों इसको जो है माइक निकाल लेता हूं अंदर से तो दोस्तों यहां पर देखे एक छोटा सा दोस्तों पैकेज आप लोगों को मिलेगा उसक दोस्तों इसको आप पढ़ना चाहते तो पढ़ना चाहते नहीं तो साइड में रख लिए इस माइक के बारे में लिखा हुआ है कैसे लगाना है कैसे आप सिल डालेंगे इसमें पूरी डिटेल आपको इसमें मिल जाएगी अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ना चाहते दोस्तों बोया यमन माइक की दोस्तों डोरी काफी लंबी होती इसलिए यह आप लोगों को मिला है इसमें आप कहरी कर सकते हैं कहीं भी ले जा सकते हैं इसको तो दोस्तों यह रही बोया यमन माइक इसके साथ दोस्तों आप लोगों को एक जेल मिलता है तो इसको दोस्तों सा लेता हूं इसके साथ देखे दोस्तों क्या क्या मिला है मैं आप लोगों को दिखा देता हूं अच्छी तरह से दोस्तों यह देखे दोस्तों अगर आप DSLR से दोस्तों आप जो है वीडियो record कर रहें तो दोस्तों ये DSLR में दोस्तों ये फिलक लगेगा और ये दोस्तों यहां पर लगा देंगे जैसा कि आप देख पाएं इस तरह से दोस्तों आप को लगाना है अगर आप DSLR से सूट करते हैं तो नहीं तो इसकी कोई जरूरत नहीं अगर मोबाइल से आप सूट करते हैं तो दोस्तों यह जो बोया माइक में ही पिलक है यही काम करेगा तो इसको साइड में रख देते हैं और देखते हैं क्यानिकला है और दोस्तों यहां पर देखें इसमें किलिप है जो कॉलर में लगाई जाती है तो मैं आप लोगों को दिखा देता हूं इसको भी कैसे लगाना है यह भी मैं आप लोगों को बता दूंगा इस वीडियो में तो द दोस्तों इसको जो है आप कॉलर में कहीं भी दोस्तों आप लगा सकते हैं और दोस्तों इसके साथ साथ दोस्तों यह देखे फुली एकदम टाइप में मिलेगी दोस्तों यह उपर लगाया जाएगा इससे दोस्तों जो है लगाने से आवा दोस्तों जो है अच्छी थोड़ी आइडियो क्वाल्टी आती है तो इसको आप लगाना चाहते हैं तो लगा लीजे नहीं तो आप निकाल के रख ली सकते हैं और दोस्तों यहां पर देखे इस बॉक्स में दोस्तों चोटा सा दोस्तों आप लोगों को सिल दिखाई दे रहा होगा तो दोस्तों आप लोगों को बता दूँ यह सिल डाला जाएगा कैसे तो दोस्तों मैं इसको जो है फटा फट निकाल लेता हूं उसके बाद दोस्तों यह दर ही बोया यमन माइक तो दोस्तों बोया यमन माइक को मैं ओपन कर लेता हूं फटा फट तो दोस्तों यहां से दोस्तों आप जो है इसको आप जड़िए दिखादेता हूं अच्छी तरह से देखे दोस्तों यहां पर सिल कर एगा तो सिल ऑठाएंगे अप दोस्तों यहां पर प्लस माइनस आप लोगों को ध्यान zkटना है तभी सही सैंशे आपको डालना है यहां पिर सभ लिखा उवा है प्लस माइनस किदर रहे तो आप इसको डालने के बाद दोस्तों टाइट कर देंगे दोस्तों यहाँ पर वीडियो आपको एकदम ध्यान से देखना है तब ही आप जो है बोया माई को कनेक्ट कर पाओगे अपने मोबाइल से तो दोस्तों यहाँ पर दो आप लोगों को देख कर रहे हैं तो दोस्तों यह बटन नीचे को कर देंगे तो यहीं दोस्तों थी अनबॉक्सिंग दोस्तों यह जो आवाज आप दोस्तों सुन है हो यह सिरिफ मोबाइल की आवाज है आप दोस्तों मैं बोया यह मोन माइक दोस्तों इसमें लगा कर आप रोगों को दिखाता ह किस तरह की दोस्तों आवाज आएगे तो आप सुनिये जरा आप दोस्तों ये जो आवाज आ रही है ये बोया येमोन माइक की दोस्तों आ रहे है तो अब आप एकदम अच्छी तरह से दोस्तों समझ गए होंगे कि बोया माइक की दोस्तों आवाज कितनी अच्छी है दोस्तो मुझको तो यह माइक दोस्तो काफी अच्छी लगी दोस्तो अब मैं आप लोगों को बता दू कि इस बोया यह माइक की दोस्तो लंबाई कितनी है दोस्तो मैंने इंची टैप से ना पा है तो इसकी लंबाई साड़े छे मीटर दोस्तो लंबाई है तो दोस्तो काफी लंबी है ये माइक तो दोस्तो उमीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफी परसंद आया होगा अगर वीडियो परसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए अगर दोस्तो आप कोई हमसे सवाल पूछना चाहते हैं तो आप हमें Instagram पर follow कर सकते हैं Instagram का link वीडियो के description में मिल जाएगा तो वहां से कोई भी सवाल है तो दोस्तों पूँश सकते हैं तो मिलते हैं किसे next video में तब तक के लिए बाइ बाइ